तो गाइस यूबीसॉफ्ट ने फाइनली अपने Assassins' Creed के नए गेम का ट्रेलर अपलोड कर दिया यूट्यूब के ऊपर, जिसका नाम है Assassins' Creed Shadows। और आज की वीडियो में हम लोग इसी बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली है इस गेम में या फिर हो सकती है और कैसा होने वाला है ये गेम। तो बिना किसी बकवास के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब अगर तुम लोगों ने ट्रेलर देख भी रखा है तो भी मैं तुम लोग को ये बात जरूर बताऊंगा कि ये गेम जापान में सेट है और यहाँ पे हम लोग को दो प्रोटैगनिस्ट देखने को मिलने वाले हैं। एक ऑफ कोर्स है फीमेल जिसका नाम है नाओए और ये है शिनोबी, और एक हम लोग को देखने को मिलने वाला है यासुके और ये होने वाला है सामुराई। अब देखो, सबसे पहले तो तुम लोग को ये यासुके देखने में मतलब थोड़ा सा अजीब आदमी लग रहा हो, मतलब अजीब आदमी इसलिए क्योंकि ये गेम क्योंकि जापान में सेट है और ये आदमी जापानीज लगता, मतलब जापानीज तो नहीं लग रहा है। अब इसके पीछे भी छुपा हुआ एक बहुत ही खतरनाक हिस्ट्री, और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि Assassins' Creed यार हिस्ट्री में तो बहुत ही ज़्यादा दमदार है, वो अलग बात है कि हम लोग मिराज में टेलीपोर्ट कर सकते हैं, पर हिस्ट्री की माने तो हिस्ट्री ये कहता है कि पंद्रह सौ उनासी में एक अफ्रीकन इंसान जिसका नाम था यासुके, उसको फोर्सफुली जापान लाया गया था एज अ सर्वेंट काम करने के लिए, और वो बहुत ही जल्दी पॉपुलर हो गया क्योंकि अफ्रीकन इंसान जापान में लोगों को देखने को मिलता था। अब इन्हीं बहुत सारे लोगों में से एक बहुत ही खतरनाक जापानीज मास्टर था जिसका नाम था ओडा नोबुनागा, और क्योंकि हम लोग जापान में रह रहे हैं तो ऐसे नाम तुम लोग को और भी सुनने को मिलेंगे, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। पर इस बंदे की नज़र जब यासुके के ऊपर गई तो वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हुआ। मतलब इस बंदे की हाइट भी बहुत ज़्यादा ऊंची थी और साथ ही में बाकी के जापानीज़ लोगों के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, और इसे ऐसे डिस्क्राइब किया जाता था कि भाई दस इंसानों की शक्ति इस में हो।
भाईजान कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये?
और साथ ही में इसकी ट्रेनिंग व्रेनिंग भी बहुत ही ज़्यादा हुई। पहले मैं तुम लोगों को बता दूं कि इसके ऊपर बड़ा बवाल मच रहा है, और वो ये है कि मतलब ये सामुराई वामुराई नहीं था, और ये बात सच है असल में कि ये कोई असली सामुराई नहीं था, इसका कोई एविडेंस नहीं है हिस्ट्री में पूरी तरीके से कि ये बंदा सामुराई बन चुका था। पर मुझे नहीं लगता कि इससे कोई फ़र्क पड़ना चाहिए लोगों को, मतलब, मतलब हिस्ट्री एक्यूरेट होना चाहिए गेम में, मतलब मुझे नहीं लगता ऐसा, मतलब मेरे लिए कैरेक्टर के अंदर डेप्थ होनी चाहिए और उसकी स्टोरी बढ़िया होनी चाहिए और गेम प्ले सबसे इंपॉर्टेंट है। और भाई कम से कम असली कैरेक्टर तो है ये बंदा, मतलब असली हिस्ट्री का कोई पार्ट तो है। मतलब ऐसे देखा जाए तो इजियो ऑडिटोरे कौन सा असली कैरेक्टर था, वो तो असली कैरेक्टर भी नहीं था, और ना ही एडवर्ड केनवे और ना ही से पैट्रिक कॉर्मेक। और वैसे भी हिस्ट्री को तो ये लोग हमेशा से बदलते आए ही हैं, मतलब उसके साथ तोड़ फोड़ ये हमेशा से करते आए हैं। अगर तुम देखो Assassins' Creed सिंडिकेट में हम लोग का वो जो हुक ब्लेड या फिर वो जो भी जिससे शूट करते हैं हम लोग रोप, वो मतलब अलेक्जेंडर ग्राहम बेल बना के देता है हम लोग को, मतलब तुम समझ रहे हो। और साथ ही में Assassins' Creed 2 में हम लोग को लियोनार्डो दा विंची हम लोग के लिए हिडन ब्लेड बना के देता है। मतलब ये सब हिस्ट्री का तोड़ना फोड़ना ही तो हुआ, मतलब ये सब कौन सा हिस्ट्री का कोई असली पार्ट था। तो मेरे ख्याल से मतलब इतना चलता है, मतलब वो लोग अगर सामुराई दिखा रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि उससे ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब गेम का टाइम पीरियड जो है वो है 1579 जब यासुके आया था जापान में। और इंस्टेंस के लिए मैं तुम्हें बता दूं कि ये 50-55 साल बाद है इजियो के डेथ के, तो मतलब तुम इससे समझ सकते हो। पर गेम के अंदर जैसे कि मैंने तुम लोगों को बताया कि दो कैरेक्टर होने वाले हैं और दोनों कैरेक्टर प्लेएबल होने वाले हैं। और मेरे ख्याल से ये सिंडिकेट की तरह होगा, जैसे कि सिंडिकेट में तुम दोनों ही कैरेक्टर को कभी भी चेंज कर सकते थे, खेल सकते थे दोनों ही कैरेक्टर से जब तुम्हारा मन करे। अब देखो ओरिजिन्स, ओडिसी और वेलहेला में भी दो दो कैरेक्टर होते थे, पर वो चूज़ करने वाला सीन था, मतलब उसमें तुम कभी भी गेम के अंदर चेंज नहीं कर सकते थे। एक बार तुमने चूज़ कर लिया तो तुम उसी कैरेक्टर के साथ खेलने वाले हो। जैसे वेलहेला में अगर तुमने मेल चूज़ किया तो पूरा गेम मेल से ही खेलोगे, और फीमेल चूज़ किया होता तो पूरा गेम फीमेल से खेलते। पर सिंडिकेट और इस गेम में ऐसा नहीं होने वाला है, तुम चूज़ नहीं करोगे, तुम कभी भी चेंज कर सकते हो अपना कैरेक्टर। अब देखो इन दोनों कैरेक्टर के अपने अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक है, मतलब ऐसे तो देखा जाए तो एक मेल है और एक फीमेल है, पर ये तो सिंडिकेट में भी था, पर यहाँ पे एक सिनोबी है और एक सामुराई है, तो मतलब गेम प्ले में भी एक बहुत बड़ा अंतर हो सकता है। बहुत बड़ा नहीं तो छोटा अंतर तो ज़रूर हम लोग को देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे तो दोनों असैसन थे, सिंडिकेट के अंदर दोनों ही असैसन थे, दोनों के पास लगभग सेम ही वेपन था एक तरीके से, और गेम प्ले तो बिल्कुल ही सेम था। पर यहाँ पे हम लोग को गेम प्ले में अंतर देखने को मिल सकता है। सामुराई जो है वो आर्मर होगा उसके पास और हैवी टाइप के वेपन्स होंगे, और वो उतना ज़्यादा स्टेल्थी नहीं होगा। और सिनोबी तो तुम जानते ही हो, मतलब एक तरीके से निंजा टाइप, मतलब तुमने जैसा कि ट्रेलर में देखा हम लोग कुछ वो सब फेंक रहे थे, निंजा स्टार मैं बोलता हूँ लेकिन उसको असल में सुरिकेन कहा जाता है, और उसका थोड़ा स्टेल्थ टाइप का गेम प्ले होगा। अब एक चीज़ हो सकता है जो तुम लोग ने ट्रेलर के अंदर ज़रूर नोटिस किया होगा, और वो ये था कि हम लोग को हिडन ब्लेड देखने को मिलता है नावे के द्वारा यूज़ करते हुए, और वो थोड़ा सा रिट्रेसेबल टाइप का होता है, मतलब उसको वो निकाल के चाकू की तरह भी इस्तेमाल कर सकती है। और ये हम लोग को देखने को मिला था Assassins' Creed 3 में, जहाँ पे कॉनर केनवे जब भी स्किन करता था तो वो ब्लेड को निकाल लेता था और उससे स्किन करता था। और क्या इससे साबित होता है कि भाई मतलब हम लोग को वापस से Assassins' Creed के अंदर एक बार और हिडन ब्लेड कॉम्बैट देखने को मिलेगा? मतलब मुझे तो लग रहा है, क्योंकि आखिरी बार जो हिडन ब्लेड हम लोग को देखने को मिला था कॉम्बैट के अंदर, तुम हिडन ब्लेड आखिरी बार इस्तेमाल कर सकते थे Assassins' Creed रॉग में। और Assassins' Creed रॉग आया था 2014 में, इसका मतलब 10 साल हो चुके हैं, और हो सकता है फाइनली हम लोग को 10 साल बाद वापस से कॉम्बैट के अंदर हिडन ब्लेड यूज़ करने का मौका मिले। और ये होगा तो मेरे ख्याल से ये बहुत बढ़िया चीज़ है, मतलब एक अच्छे डायरेक्शन में यूबीसॉफ्ट जा रहा है, मतलब ऐसा हो सकता है। पर फिर भी वो तो गेम प्ले पे देखने पे पता चलेगा, पूरा गेम प्ले देखने पे। लेकिन देखो यार, प्रॉब्लम ये नहीं है, ना ही प्रॉब्लम कोई कैरेक्टर है यासुके या फिर हिस्टोरिकल इनएक्यूरेसी वगैरह, और ना ही इस पूरे पूरे ट्रेलर में ही कोई प्रॉब्लम नहीं था। पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है प्राइस। और, और ये तो यूबीसॉफ्ट का आदत बन गया, मतलब यूबीसॉफ्ट के Games में पता नहीं आजकल क्या होता है भाई, इन लोग को कितना कितना पैसा चाहिए। इस केस की बात करें तो एक सौ उनतीस डॉलर, जो कि तुम कह सकते हो एक सौ तीस डॉलर ही है वो, एक सौ तीस डॉलर अगर तुम देखोगे रुपीज़ में तो वो दस हज़ार से ज़्यादा हो जाता है। और ऊपर से भाई definite edition, gold edition, diamond edition, ruby edition, पता नहीं कौन कौन से एडिशन रहते हैं इन लोग के, गेम बिल्कुल सेम ही रहता है, एडिशन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और मतलब ऊपर से प्री ऑर्डर, मतलब प्री ऑर्डर कौन कर रहा है, अगर कोई गेम प्ले ही नहीं देखा है अगर किसी बंदे ने तो वो प्री ऑर्डर क्यों करेगा।
लेकिन कोई बात नहीं यार, ये पैसे वैसे का झंझट हम लोग के ऊपर काम करता है नहीं, मतलब प्राइस प्राइस से मुझे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है और ना ही तुम्हें पड़ना चाहिए। और मतलब वैसे भी झूठ मत बोलो अपने आप से, मैं जानता हूँ कि तुमने आज तक एक भी गेम नहीं खरीदा और ना ही मैंने खरीदा है। मतलब हम लोग सब गरीब आदमी हैं, हम लोग एक ही चीज़ जानते हैं और वो है पायरेसी।
हमेशा मेरे साथ चीटिंग करता है।
अब देखो ये गेम November में लॉन्च होने वाला है और यूबीसॉफ्ट के most of the game November October दिसंबर में ही होते हैं।
All I have ever known in my life, our land,
पर हाँ मतलब हो सकता है इसका ट्रेलर हम लोग को अगस्त में या फिर सितंबर वप्तंबर में वगैरह में तो दिखना चाहिए इसका ट्रेलर, मतलब गेम प्ले ट्रेलर।
our custom, my family,
और मतलब हाँ, पर जब तक गेम प्ले ट्रेलर नहीं आ सकता उसके बारे में हम लोग ज़्यादा बात नहीं कर सकते।
burns in the name of unification.
पर हाँ, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही।